अलो फ्रेंट्स वेलकम टू गेम सेकर इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि रेस्निंग डेवल्डूशन 3D गेम में मनी इन दा बैंक के अरीना के से डाउन्डोड कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्सन में आपको चार लिंक्स मिलेंगी यहां दो अरीना फैल की लिंक हैं जिन में से दोनों मनी इन दा बैंक के अरिना हैं बट दोनों अरिना में अंतर है कि एक अरिना में आपको रिंग के उपर ब्रीफ केस लटका हूँ दिखाए देगा क्योंकि WR3D गैम की साइज बहुत छोटी है और उसमें हम ब्रीफ केस कैसे नहीं कर सकते हैं तो आपको शुरू की दो लिंक्स एरिनास की लिंक मिलेंगी और जो नीचे थर्ड और फोर्थ नंबर की लिंक्स हैं उनसे आप मनी इन दा बैंक ब्रीफ केस डाउनलूर कर सकते ह आप एजी वीपन यूज कर सकते हैं WR3D गैम में आप सभी जानते हैं कि इस गैम में वीपन में एक सिंपल ब्रीफ केस होता है तो आप उसी ब्रीफ केस को मनी दा बैंक ब्रीफ केस से रिफ्लेस करेंगे नीचे दो ब्रीफ केस लिंक्स हैं जहां पर आपको दो ब्रीफ केस देखने को मिलेंगे में एंड रूमें वनी इंदा बेंक ब्रीव केस तो आप इनमें इस जो भी एरिना फाइल और ब्रीव केस की फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अब मैं आपको बताता हूं कि आपको चेंज केसी करना है यह आपको एक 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 जरुत पड़ेगी एक एडिटर और इसे आप अपने स्क्रिण पर देख सकते हैं आप तो आप इस एक एक एडिटर पर क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह का इंटर फेस आएगा तो यहां पर आपको जो दूसरे कर लेना है कोई मोड भी हो सकता है तो इस पर सेलेक्ट करने के बाद में आपको सिंपल एडिट पर क्लिक करना है बीच वाली ओप्सन है सिंपल एडिट आप इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद में यहां पर आपको कुछ फॉल्डर दिखेंगे तो इन में इसके जो भी फॉल्डर है उसको select कर लेना है आप तो यहां पर आपको चार arena फाइल देख रही है arena arena basic arena wargames arena wargames basic तो आपको इन चारों फाइल को replace करना है तो replace करने के लिए यह वाली जो option है आप इस पर click करेंगे और इस पर click करने के बाद में जो भी arena file है आप उससे replace कर देंगे तो मैं replace कर रहा हूँ चारों में आप इसी तरह से man in the bank arena है उसको replace कर देंगे और इसके बाद में इस save की option पर click करके आप game को install कर लेंगे और आपके जो arena है वो change हो जाएगा man in the bank arena में इसके बाद में मैं आपको बताता हूँ कि weapon change कैसे करना है मतलब कि आपको man in the bank briefcase wr3d game में कैसे install करना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर back आना है यहाँ पर आपको assets की folder पर click करना है उसी तरह से और यहाँ पर arenas की वजाए आपको items का folder select करना है और इसके बाद में जो weapons का folder आएगा आपको इसमें जाना है और briefcase change करने के लिए यहाँ पर एक file है case.zf3d तो आपको इसे change करना है और money in the bank briefcase से replace कर देना है जिस भी folder में आपने money in the bank briefcase की file download कर रखिये वहां से उस file को select कर लेंगे और इसी तरह से अगर आप उन दोनों ब्रीफ केस को एक साथ यूज में लेना चाहते हैं तो आप किसी दूसरे वीपन से इने change कर सकते हैं लाइक आप ट्रॉफी से change कर सकते हैं और इसमें आप money in the bank आपको यहां पर नीचे save की option दिख रही है तो यहां पर यह थोड़ी देर work करेगा और इसके बाद में यहां पर आपको तीन option आ रही है remove install close तो आपको install की option पर क्लिक करना है और इस game को install कर लेना है इसे install करने के बाद में आपकी जो एरेना है वो भी change हो जाएगा और money in the bank brief case भी आ जाएगा दोस्तों यही ता आज की इस वीडियो में उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयोगी सुब के लिज इस वीडियो को like and share करें एंड ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लें thanks for watching this video